जय हिंद दोस्तों, जैसा कि आज है 7 जुलाई, 7 जुलाई 2020 के जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं जो कि आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, हम उन सभी के बारे में चर्चा करेंगे और उससे जुड़े जितने भी फैक्ट हो सकते हैं उन सभी के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो हम पहले प्रश्न से शुरुआत करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में कोरोना वायरस की वजह से नौकरी गंवाने वालों के लिए कौन सी परियोजना को प्रारंभ करने की घोषणा की है? आपको बताना है कि केरल सरकार ने कौन सी योजना को प्रारंभ करने की घोषणा की है कोरोना वायरस की वजह से नौकरी गंवाने वालों के लिए। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, ड्रीम केरल। जैसा कि केरल सरकार ने हाल ही में ड्रीम केरल नामक एक परियोजना को प्रारंभ करने की घोषणा की है ताकि जिन्होंने नौकरी गंवाई है उन्हें पुनः रोजगार मिल सके और रोजगार की स्थिति वहाँ की भी अच्छी हो सके। हम इससे जुड़े फैक्ट की बात करें तो यहाँ के सीएम पी अर्थात पिनरई विजयन है, यहाँ के राज्यपाल पी सदाशिवम हैं जो कि भारत के पूर्व सीजेआई भी रह चुके हैं। इसके अलावा यहाँ की राजधानी की बात करें तो यहाँ की राजधानी तिरुवनंतपुरम है। कौन सी है? तिरुवनंतपुरम। इसके अलावा केरल को गॉड्स ऑफ ऑन कंट्री या फिर ईश्वर का अपना घर के नाम से भी पुकारा जाता है। तो आपको याद रखना है कौन सा, ईश्वर का अपना घर, इस नाम से भी पुकारा जाता है किसे? केरल को। इसके अलावा केरल की पर्यटन स्थल की बात करें तो यहाँ पर मुन्नार, कोल्लम, कोट्टयम, एर्नाकुलम व कोवलम झील आदि यहाँ पर प्रमुख रूप से फेमस हैं। इसके अलावा इरविकुलम व पेरियार अभ्यारण्य यहाँ पर सबसे ज़्यादा फेमस हैं, जिन पर कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य या फिर शांत घाटी कहाँ पर है, तो आपको याद रखना है केरल में। इसके अलावा यहाँ पर तिरंगा, कौन सा तिरंगा पहल के तहत रैपिड स्क्रीनिंग भी की गई थी, काय के लिए? कोविड नाइन्टीन की वजह से। इसके साथ ही कोविड नाइन्टीन रोगियों की सेवा के लिए यहाँ पर आपको याद रखना है, क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, के ए आर एम आई अर्थात कर्मी बोट रोबोट यहाँ पर प्रारंभ किया गया था, किन के लिए? कोविड नाइन्टीन रोगियों की सेवा के लिए। इसके साथ ही यहाँ पर ब्रेक द चेन कार्टून अभियान भी चलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना वायरस हवा से फैलकर लोगों को संक्रमित करता है, यह दावा कितने देशों के दो सौ उनचालीस वैज्ञानिकों ने डब्ल्यू एच से किया है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। आपको बताना है कि कोरोना वायरस हवा से फैलकर लोगों को संक्रमित करता है, परंतु यह दावा कितने देशों के दो सौ उनचालीस वैज्ञानिकों ने डब्ल्यू एच ओ से किया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी छत्तीस देश। कौन सा है? ऑप्शन सी छत्तीस देश। जैसा कि कोरोना महामारी के दौर में वैज्ञानिकों का एक दावा और टेंशन देने वाला है। द न्यूयॉर्क टाइम के अनुसार 36 देशों के दो सौ उनचालीस वैज्ञानिकों की एक रिपोर्ट के आधार पर इस न्यूज़ को पब्लिश किया गया है। बाद में इसे भारत सहित दुनिया भर के अन्य न्यूज़पेपर में भी छापा गया है।
साथ ही वैज्ञानिकों ने यह भी कहा है कि कोविड नाइन्टीन का वायरस एयरबोर्न है, अर्थात हवा में फैलता है और लोगों को इन्फेक्ट भी करता है। इसके साथ ही छींकने, खांसने व जोर से बोलने से इन्फेक्टेड व्यक्ति के मुंह से निकले ड्रॉपलेट्स हवा में तैरकर स्वस्थ व्यक्ति तक पहुंच सकते हैं। इसके साथ ही ऐसे घरों में रहते हुए भी एन नाइन्टी फाइव, कौन सा एन नाइन्टी फाइव मास्क पहनने की सख्त ज़रूरत है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला प्रश्न है कि पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए सांसद आपका इंतजार। दोस्तों प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना है कि पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए सांसद आपका इंतजार अभियान जो है यह किस राज्य सरकार ने प्रारंभ करने की घोषणा की है, किस क्षेत्र को बढ़ावा, पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड या तेलंगाना, इन चारों में से कौन सा सही आंसर है? तो इस प्रश्न का सही आंसर है मध्य प्रदेश। जैसा कि हाल ही में मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश राज्य के पर्यटन स्थलों पर पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर इंतजार आपका अभियान को प्रारंभ किया गया है। मध्य प्रदेश पर्यटन बोर्ड सोशल मीडिया प्लेटफॉर्मों पर एक टैगलाइन के साथ प्रत्येक पर्यटन स्थल की विशेषताओं को आकर्षित तरीके से बताकर पर्यटकों को आमंत्रित कर रहा है ताकि वे यहाँ पर आएँ। इसके साथ ही पर्यटकों को लुभाने के लिए अलग-अलग टूर पैकेज भी तैयार किए जा रहे हैं। जैसा कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं। कौन है? शिवराज सिंह चौहान, जो कि सीएम हैं। इसके अलावा अगर हम राज्यपाल की बात करें, गवर्नर की, तो यहाँ की वर्तमान में आनंदीबेन पटेल हैं जो कि कार्यवाहक हैं और मूल रूप से कौन है तो याद रखना है लालजी टंडन। उनका स्वास्थ्य ठीक न होने के कारण यहाँ पर कार्यवाहक जो पदभार है वो आनंदीबेन को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कोविड नाइन्टीन संक्रमण के मामले में रूस को पीछे छोड़कर भारत किस स्थान पर आ गया है? आपको बताना है कि कोविड नाइन्टीन संक्रमण के मामले में भारत कौन से स्थान पर आ गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, तीसरा। जैसा कि इस समय पूरी दुनिया में कोरोना के टोटल मामले लगभग एक करोड़ पंद्रह लाख के समथिंग हो चुके हैं और पाँच लाख छत्तीस हज़ार से ज़्यादा मौतें भी हो चुकी हैं, लेकिन दूसरी ओर देखा जाए तो पैंसठ लाख लोग इससे ठीक भी हुए हैं। और अगर इंडिया की बात करें तो हमारा देश कोरोना इन्फेक्शन के मामले में रूस को पीछे छोड़ते हुए थर्ड नंबर पर आ गया है। कौन से नंबर पर आ गया है? थर्ड नंबर पर। इसके साथ ही हमारे देश में कोरोना के कुल मामले सात लाख के करीब पहुंच चुके हैं। इसके साथ ही उन्नीस हज़ार सात सौ लोगों ने जान भी गंवाई है। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू, अपने देश के उपराष्ट्रपति कौन है तो आपको याद रखना है एम वेंकैया नायडू ने आर्ट ऑफ लिविंग के भारतीय सोशल मीडिया ऐप को लॉन्च किया है। उसका नाम क्या है? आपको यह बताना है कि सोशल मीडिया ऐप है जो आर्ट ऑफ लिविंग के लिए, उसका नाम क्या है।
तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए एलिमेंट्स। जैसा कि आर्ट ऑफ लिविंग ने इसे देश का सोशल मीडिया सुपर ऐप भी कहा है। इसके साथ ही इसमें सोशल कनेक्टिविटी के साथ साथ chatting, audio video calling, group calling, e payment, e commerce, Facebook की तरह कई अन्य पब्लिक प्रोफाइल फीचर्स भी मौजूद हैं। इसके साथ ही इस ऐप को डेवलप करने के लिए भारतीय आईटी एक्सपर्ट से काम लिया गया है। और आर्ट ऑफ लिविंग के संस्थापक की बात करें तो कौन है? श्री श्री रविशंकर। कौन है आर्ट ऑफ लिविंग के संस्थापक? श्री श्री रविशंकर। अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न है, काफ़ी महत्वपूर्ण है कि एनपीसीआई ने स्मार्ट डाटा सेंटर को कहाँ स्थापित करने का निर्णय लिया है? एनपीसीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आपको यह भी याद रखना है, National Payments Corporation of India. और हिंदी की बात करें तो भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम। इसने अपना जो सेंटर है स्मार्ट डाटा सेंटर, वह हैदराबाद में बनाने का निर्णय लिया है। National Payment Corporation of India ने 500 करोड़ रुपए के निवेश से हैदराबाद में अपना नया डाटा स्मार्ट सेंटर विकसित करने का फैसला लिया है। इसे हैदराबाद के पहले टीयर फोर डेटा सेंटर के रूप में मान्यता प्रदान की गई है और अंतर्राष्ट्रीय मानकों के अनुसार निर्मित की जाने वाली सुविधा राष्ट्रीय सुरक्षा सेटअप को अत्यधिक सुरक्षित बुनियादी ढांचे के साथ स्थापित करेगी और यह डिजिटल इंडिया पहल के तहत प्रमुख सेवाएं भी प्रदान करेगा। अब हम हैदराबाद से जुड़े फैक्ट को भी साथ में कवर अप करने की कोशिश करते हैं। जैसा कि तेलंगाना की राजधानी है हैदराबाद, और हैदराबाद किस नदी के किनारे है? तो आपको यह भी याद रखना है कि मूसी नदी के किनारे पर स्थित है और यह भारत का फोर्थ सर्वाधिक जनसंख्या वाला शहर है। और जीडीपी की बात करें तो ये इस शहर के द्वारा जीडीपी में जो योगदान रहता है उस मामले में यह फिफ्थ नंबर पर आता है। कौन सा? हैदराबाद। इसके अलावा हैदराबाद को निजाम का शहर, कौन सा? निजाम का शहर एवं मोतियों का शहर भी कहा जाता है। कौन कौन सा याद रखना है? निजाम और मोतियों का शहर किसे कहा जाता है? हैदराबाद को। इसके साथ ही हैदराबाद और सिकंदराबाद, कौन कौन से? हैदराबाद और सिकंदराबाद को जुड़वा शहर के नाम से भी जाना जाता है। और यहाँ पर कौन कौन से पर्यटन स्थल हैं? तो उनमें चार मीनार, हुसैन सागर, सालारजंग संग्रहालय है। इसके साथ ही यहाँ पर गोलकुंडा का किला भी स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम चर्चा करते हैं। केंद्र सरकार ने 8,250 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले चंबल एक्सप्रेसवे के निर्माण को हाल ही में मंजूरी दी है, तो यह कितने किलोमीटर लंबा होगा? चारों ऑप्शन आपके सामने है, तो इस प्रश्न का सही आंसर है 404 किलोमीटर। कौन सा है? ऑप्शन डी 404 किलोमीटर। जैसा कि 4 जुलाई 2020 को, कब? 4 जुलाई 2020 को केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी चंबल एक्सप्रेसवे के निर्माण को लेकर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए यहाँ के सीएम से चर्चा की। इसके अलावा मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश व राजस्थान से होकर यह गुजरेगा और यह स्वर्णिम चतुर्भुज के दिल्ली कोलकाता खंड को दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे से भी जोड़ेगा। इस प्रोजेक्ट में 309 किलोमीटर का हिस्सा मध्य प्रदेश, 78 किलोमीटर का राजस्थान व 17 किलोमीटर का उत्तर प्रदेश में रहेगा। इसके साथ ही राजस्थान के कोटा को मध्य प्रदेश के भिंड, कौन सा याद रखना है, कोटा टू भिंड से जोड़ने वाले इस एक्सप्रेसवे के निर्माण से चंबल क्षेत्र के आसपास बसने वाली आबादी को खासा लाभ मिलेगा और वहाँ पर रोजगार के नए अवसर भी पैदा हो सकेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रमुख ऊर्जा स्रोत के रूप में प्रयुक्त किए जाने वाले कोयले के उपयोग को छोड़ने वाली विश्व की पहली प्रमुख अर्थव्यवस्था कौन सी बनी है? तो चारों ऑप्शन आपके सामने, इस प्रश्न का सही आंसर क्या होगा? जर्मनी। जैसा कि जर्मन सांसदों ने ऊर्जा स्रोत के रूप में प्रयुक्त होने वाले कोयले के उपयोग को देश में लंबे समय से प्रतीक्षित चरण के अंतिम रूप को मंजूरी प्रदान कर दी है। यहाँ के दोनों सदनों द्वारा अनुमोदित विधेयक को 2038 तक कोयले से चलने वाले अंतिम बिजली संयंत्र को भी बंद करने, इसके साथ ही प्रभावित क्षेत्रों में संक्रमण से निपटने के लिए लगभग 40 बिलियन यूरो खर्च करने की मंजूरी भी प्रदान की गई है। इसके अलावा एक बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्ट आपको साथ में बता दें कि जर्मनी दुनिया भर में लिग्नाइट का का लिग्नाइट का उपयोग करने वाला, आपको याद रखना है कि जर्मनी जो है वह दुनिया भर में लिग्नाइट के सबसे बड़े कोयले को जलाने वाला देश भी है। अगले प्रश्न की हम चर्चा करते हैं। हाल ही में उड़ीसा सरकार ने किसानों को फसल ऋण देने के लिए कौन सी योजना को प्रारंभ करने का फैसला लिया है? आपको बताना है कि उड़ीसा सरकार ने किसानों को फसल ऋण देने के लिए कौन सी योजना को लॉन्च करने का फैसला किया है। तो इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन बी, बलराम योजना। जैसा कि भूमिहीन किसानों को फसल ऋण प्रदान करने के उद्देश्य से उड़ीसा सरकार ने बलराम योजना को प्रारंभ करने का फैसला लिया है। इस योजना के तहत भूमिहीन कृषकों को संयुक्त देयता समूह अर्थात जेएलजी के माध्यम से ऋण प्रदान किया जाएगा। इस योजना के तहत सरकार ने अगले दो वर्षों में लगभग सात लाख भूमिहीन किसानों को कृषि ऋण प्रदान करने का लक्ष्य रखा गया है और इसके उद्देश्य के लिए 1040 करोड़ रुपए को भी निर्धारित करने का फैसला लिया है कि इस योजना को सफलतापूर्वक पूर्ण किया जा सके। इसके अलावा यहाँ के मुख्यमंत्री की बात करें तो नवीन पटनायक यहाँ कर सीएम हैं। इसके अलावा राज्यपाल गणेशी लाल व यहाँ की राजधानी कौन सी है? भुवनेश्वर। अगले प्रश्न की चर्चा करते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि दो बार के ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट, याद रखना है कि दो बार के ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट चीन के खिलाड़ी लिन डैन ने 20 साल के करियर के बाद खेल को अलविदा कहा है, तो वे किस खेल से जुड़े हैं? तो यहाँ पर दो अलग-अलग क्वेश्चन बन रहे हैं। आपको याद रखना है कि लिन डैन कहाँ के खिलाड़ी हैं, तो आपको याद रखना है चीन के, और वे किस खेल के खिलाड़ी हैं, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी बैडमिंटन।
दो बार के ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट और चार बार के वर्ल्ड चैंपियन लिन ने साल 2000 वर्ष 2000 से खेलना प्रारंभ किया था और उन्होंने 2008 और 2012 में ओलंपिक गेम्स में गोल्ड मेडल भी जीता था। इसके अलावा छह बार प्रतिष्ठित ऑल इंग्लैंड ओपन चैंपियनशिप भी उन्होंने जीती है। इसके साथ ही सुपर ग्रैंड स्लैम पूरा भी किया था, जिसमें बैडमिंटन की दुनिया के सभी नौ प्रमुख खिताब शामिल होते हैं। इसके अलावा इन्होंने 2006, 7, 9, 11 और 13 में वर्ल्ड चैंपियनशिप में खिताब जीते हुए थे। इसके साथ ही Olympic world championship, badminton world cup, Thomas cup, super series masters final, all England open Asian games, एशियाई चैंपियनशिप, सुदीरमन कप में खिताब जीतने वाले यह दुनिया के एकमात्र खिलाड़ी हैं। क्या नाम है इनका? लिन डैन, जो कि चीन के खिलाड़ी हैं। तो यह था आज दिनांक 7 जुलाई का महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स का सेशन, जिसमें हमने सभी क्वेश्चनों को कवर अप किया है विद महत्वपूर्ण फैक्ट जितने भी उनसे जुड़े हुए थे। उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching. जय हिंद।